हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। मेरा नाम है Rv. आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Samsung Galaxy J4 Plus और Redmi Y2। तो इस वीडियो के अंदर हम करेंगे इन दोनों मोबाइल्स का Comparison और जानेंगे इन दोनों में से कौन सा बेहतर है। अगर आप खरीदने की सोच रहे हैं 10 से ग्यारह हज़ार रुपये तक का मोबाइल, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। मैं आपको बताऊंगा इन दोनों में आपके लिए कौन सा ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो J4 Plus के बॉक्स पे एमआरपी है बारह हज़ार रुपये की और आपको मिल जाएगा फ्लिपकार्ट पे आपको ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा। बाकी Y2 के बॉक्स पे एमआरपी है साढ़े दस हज़ार की और ये फ्लिपकार्ट पे आपको साढ़े दस हज़ार के आसपास ही मिलेगा, क्योंकि इसके रेट जो हैं अब बढ़ चुके हैं। इसके अलावा Y2 के बॉक्स के ऊपर बैक साइड पर आप देख सकते हैं स्पेसिफिकेशंस आपको मिल जाती हैं, आप पढ़ सकते हैं। 16 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिल जाता है इस मोबाइल में एआई टेक्नोलॉजी के साथ, और फ्रंट में आपको फ्लैश भी देखने को मिल जाती है। और J4 Plus के बॉक्स के ऊपर आप देखेंगे तो इसके अंदर भी आपको स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं। छः इंच की इसके अंदर आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि है एक इन्फिनिटी डिस्प्ले Samsung की तरफ से। इसके अलावा फ्रंट के कैमरे में इसमें भी आपको फ्लैश देखने को मिल जाती है। बाकी आप देख सकते हैं ये है complete look Samsung Galaxy J4 Plus के बॉक्स का बैक साइड से। नीचे लिखा हुआ आपको मिल जाता है मेक फॉर इंडिया प्रोडक्ट। इसके अलावा 13 मेगापिक्सल का इसके अंदर आपको बैक कैमरा मिलता है और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। तो देख सकते हैं आप, इसका बॉक्स आपको व्हाइट कलर के अंदर मिल जाता है। चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले Y2 को जैसे ही हम अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले रखा हुआ मिल जाता है आपको मोबाइल, गोल्ड कलर का वेरिएंट है ये। इसके अलावा इसके नीचे रखा हुआ मिल जाता है आपको एक मिनी बॉक्स, जिसके अंदर आपको मिल जाते हैं यूज़र मैनुअल कुछ इस तरीके से। इसके अलावा आपको मिल जाता है इसके अंदर एक सिंपल सा केस, तो इस मोबाइल के साथ आपको केस मिल जाता है कुछ इस तरीके से। इसके अलावा आपको मिल जाती है इस मोबाइल के साथ एक डेटा केबल नीचे की तरफ रखी हुई। लेंथ आप देख सकते हैं काफ़ी ठीक ठाक है इसकी लेंथ, और क्वालिटी भी इस केबल की काफ़ी ठीक ठाक है। इसके अलावा आपको टाइप सी केबल इसके साथ नहीं मिलती है। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो आपको चार्जर मिल जाता है कुछ इस तरीके से लुक में ब्लैक कलर का, जो कि Xoaimi के ज़्यादातर उस मोबाइल के साथ यही आता है। बाकी स्पेसिफिकेशंस आप पढ़ सकते हैं। इसके अंदर आपको आउटपुट मिल जाता है फाइव what to ampere का। तो चार्जर की क्वालिटी इसकी ठीक ठाक है, मैंने पर्सनली भी यूज़ करा है तो काफ़ी सही चल जाता है। और एक मिल जाता है आपको सिम इजेक्टर टूल। चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं J4 Plus को। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करेंगे तो आपको सबसे पहले रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल रैपर के अंदर। बाकी ये ब्लैक कलर का वेरिएंट है। इसके अलावा आपको मिल जाता है एक यूज़र मैनुअल इसके बॉक्स में, एक मिल जाता है सिम इजेक्टर टूल एक पैकेट के अंदर रखा हुआ देख सकते हैं आप। इसके अलावा आपको मिल जाती है एक डेटा केबल, तो इसकी लेंथ काफ़ी अच्छी है, उस Y2 के मोबाइल से ज़्यादा लंबी लेंथ आपको मिल जाती है इस केबल के अंदर। और आपको मिल जाते हैं हेडफोन इस मोबाइल के साथ। तो J4 Plus में आपको हेडफोन भी मिल जाते हैं कुछ इस तरीके के लुक में आप देख सकते हैं। एक रखा हुआ मिल जाता है बॉक्स के अंदर आपको चार्जर, आउटपुट आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको मिल जाता है फाइव what one ampere का। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको देखने को चार्जर मिल जाता है व्हाइट कलर के अंदर, जिसमें बैक साइड पे तो Samsung की ब्रांडिंग हुई हुई है। तो ज़्यादा बेटर चार्जर आपको मिल जाता है Y2 के अंदर टू एम्पियर का। बाकी बिल्ड क्वालिटी इस चार्जर की भी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है।
दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती है, दोनों ही मोबाइल में आपको USB to micro USB cable मिलती है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो Samsung Galaxy J4 Plus में आपको मिलता है सिंगल कैमरा बैक साइड पे बीच में बिल्कुल, उसी के बराबर में आपको मिल जाती है फ्लैश। इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को नहीं मिलता है और बीच में आपको मिल जाती है Samsung की ब्रांडिंग। इसके अलावा Y2 आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको मिल जाता है लेफ्ट साइड पर आपको डुअल कैमरा देखने को मिल जाता है, उसके बीच में फ्लैश दी गई है और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको देखने को मिल जाता है और बॉर्डर्स पे आप डिज़ाइन भी देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाते हैं। नीचे की तरफ से आप Y2 को देखेंगे तो आपको MI की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। इसके अलावा Samsung के अंदर आपको कुछ IMEI number देखने को मिल जाता है। ऊपर की तरफ से आपको मिल जाता है Samsung के अंदर कैमरा, फ्रंट फ्लैश, स्पीकर और सेंसर, और वही चीज़ आपको देखने को मिल जाती है Y2 के अंदर। इसमें भी कैमरा, सेंसर और फ्लैश दी गई है और एक स्पीकर। आप बेजल्स देख सकते हैं दोनों ही मोबाइल्स के कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाते हैं। थोड़े से ज़रा सा छोटे जो है आपको बेजल्स मिल जाते हैं Samsung के अंदर, आप देख सकते हैं लुकिंग वाइज। बाकी ज़्यादा फर्क नहीं है दोनों ही मोबाइल्स के बेजल्स के अंदर। इसके अलावा लेफ्ट साइड से आप दोनों ही मोबाइल्स को देखेंगे तो आपको मिल जाते हैं Samsung के अंदर तो वॉल्यूम कीज़ और Y2 के अंदर आपको मिल जाती है सिम की ट्रे, और वॉल्यूम कीज़ के नीचे ठीक नीचे आपको मिल जाती है मेमोरी कार्ड की ट्रे और सिम की ट्रे Samsung के अंदर। तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर सिम की ट्रे लेफ्ट साइड पे मिल जाती है। बैक पैनल दोनों ही मोबाइल्स का ओपन नहीं हो सकता। बाकी नीचे की तरफ से आप देखेंगे आपको मिल जाता है चार्जिंग पॉइंट दोनों मोबाइल में। इसके अलावा माइक दोनों मोबाइल में मिल जाता है। Y2 के अंदर नीचे की तरफ आपको स्पीकर देखने को मिल जाता है और Samsung के अंदर 3.5 mm का जैक देखने को मिल जाता है। चलिए देख लेते हैं लुक इन दोनों मोबाइल्स की राइट साइड से। तो आपको राइट साइड में पावर की देखने को मिलती है दोनों ही मोबाइल्स में, वॉल्यूम की दी गई है Y2 के अंदर और स्पीकर दिया गया है पावर की के ठीक ऊपर Samsung के अंदर। Y2 के अंदर आपको मिलती है तीन G B RAM, Samsung J4 Plus में आपको मिलती है दो जी बी की रैम। बाकी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे दोनों ही मोबाइल्स को तो Samsung में तो कुछ नहीं दिया गया। बाकी Y2 के अंदर आपको मिल जाता है 3.5 mm का जैक जो Samsung में नीचे की तरफ है, और IR blaster आपको देखने को मिल जाता है नॉइज़ कैंसिलेशन माइक के साथ। तो MI remote इसके अंदर आराम से काम कर जाएगा आपका। बाकी सिम की ट्रे की बात करें तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी ये था इन दोनों मोबाइल का कंप्लीट बॉडी डिज़ाइन और लुक। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा किस मोबाइल का डिज़ाइन आपको ज़्यादा पसंद आया, कौन सा मोबाइल डिज़ाइन के मामले में ज़्यादा बेटर लग रहा है। तेरह मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा आपको मिलता है Samsung के अंदर J4 Plus में, और बारह प्लस पाँच मेगापिक्सल का आपको डुअल कैमरा मिल जाता है Y2 के अंदर। बाकी जैसे ही हम इसको बूट करते हैं कुछ इस तरीके से दोनों ही मोबाइल बूट होते हैं, आपको लिखा हुआ मिल जाता है Samsung Galaxy J4 Plus, और इसके अलावा आपको MI लिखा हुआ मिल जाता है Y2 के अंदर। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको फ्रंट में फ्लैश मिल जाती है और फ्रंट कैमरा आपको Samsung में मिलता है पाँच मेगापिक्सल का और सोलह मेगापिक्सल का कैमरा आपको मिल जाता है Y2 के अंदर। तो दोनों के प्राइस में पाँच सौ छः सौ रुपये का फ़र्क आपको देखने को मिल जाता है। और यूज़र इंटरफेस हम देख लेते हैं सेटअप करने के बाद जल्दी से किस मोबाइल का आपको बेटर यूज़र इंटरफेस देखने को मिल जाता है। बैटरी के बारे में बात करें तो तैंतीस सौ एम एच की बैटरी आपको मिल जाती है J4 Plus के अंदर और तीन हज़ार अस्सी एम एच की आपको बैटरी मिलती है Y2 के अंदर।
चलिए दोनों ही मोबाइल बूट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं Samsung के अंदर आपको मेन्यू मिलता है कुछ इस तरीके से। स्लाइड आप ऊपर की तरफ करेंगे तो आपको मिल जाता है मेन्यू, और Y2 के अंदर आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं स्क्रीन पर ही। आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस देखने को मिल जाती हैं। तो यूज़र इंटरफेस तो काफ़ी डिफरेंट है दोनों ही मोबाइल्स का। बाकी करीब से आपको मैं डिस्प्ले दिखा देता हूँ दोनों ही मोबाइल्स की किसकी ज़्यादा बेटर लग रही है, और बेजल्स भी मैं आपको दोनों ही मोबाइल्स के दिखा देता हूँ। डिस्प्ले का लुक कुछ इस तरीके से आपको दोनों ही मोबाइल्स में देखने को मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं बेजल्स जो हैं किस मोबाइल के आपको ज़्यादा छोटे देखने को मिल जाते हैं। Samsung Galaxy J4 Plus में आप दो सिम कार्ड 4G के भी एक साथ चला सकते हैं, जियो के सिम एक साथ चला सकते हैं, दो सिम कार्ड, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। Y2 के अंदर आप दो सिम कार्ड जियो के एक साथ नहीं चला सकते। 1.4 गीगाहर्ट्ज़ का क्वाड कोर प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 425 आपको मिलता है Samsung Galaxy J4 Plus में, और Y2 में आपको मिल जाता है टू गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 625। तो बेटर प्रोसेसर आपको मिल जाता है Y2 के अंदर। एंड्रॉयड वर्जन में आपको दोनों ही मोबाइल्स में सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ किसमें कौन सा मिल जाता है। तो दोनों ही मोबाइल्स में आप देख सकते हैं आपको लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है ओरियो 8.1 दोनों ही मोबाइल्स के अंदर। इसके अलावा सिक्स इंचज़ की आपको डिस्प्ले मिल जाती है Samsung Galaxy J4 Plus में, और 5.99 इंचज़ की आपको डिस्प्ले मिल जाती है Y2 में। तो डिस्प्ले साइज़ दोनों ही मोबाइल का आपको बराबर मिल जाता है, उसके अंदर ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। दो सौ चौहत्तर पी पी आई आपको मिल जाता है Samsung Galaxy J4 Plus में, और Y2 में आपको मिलता है टू सिक्सटी नाइन, दो सौ उनहत्तर पी पी आई. चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे मेन बात, आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा परचेस करना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए ये चीज़ें डिपेंड करती हैं बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर, आपकी ज़रूरत के ऊपर, आपकी मेन ज़रूरत किस चीज़ की है। सबसे पहले तो आपको ट्रस्ट जो है इन दोनों ब्रांड्स में किसके ऊपर है, ये आपकी पर्सनल चॉइस है। आपको बिल्ड क्वालिटी Samsung की ज़्यादा पसंद है या फिर Xoaimi की पसंद है। अगर आपकी ज़रूरत बैटरी की है तो तीन हज़ार एम एच की आपको तीन हज़ार अस्सी एम एच की बैटरी मिल रही है Y2 में, और J4 Plus में आपको मिल रही है तैंतीस सौ एम एच की बैटरी। तो ज़्यादा फर्क नहीं है बैटरी लाइफ में इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर। बाकी चार्जर के अंदर आपको फ़र्क देखने को मिल जाता है। Y2 ज़्यादा पहले चार्ज हो जाएगा Samsung से, क्योंकि इसके अंदर आपको दो एम्पियर का चार्जर मिल जाता है और Samsung में एक एम्पियर का चार्जर है। इसके अलावा अगर आपकी नीड है कैमरे की, आपकी फोटोग्राफी की नीड है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप Y2 purchase करिएगा, क्योंकि इसके अंदर डुअल कैमरा आपको मिल जाता है, पोर्ट्रेट मोड्स वाली फोटोज आप आराम से ले सकते हैं। और अगर आपकी नीड है वीडियोग्राफी की, आपको वीडियोग्राफी पसंद है, तो मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगा, आप Samsung का मोबाइल परचेस करिएगा, क्योंकि उसके अंदर आपको सिंगल कैमरा ही सही लेकिन आपको वीडियोग्राफी के अंदर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। Y2 के Comparison में Samsung Galaxy J4 Plus में वीडियोग्राफी के लिए कैमरा ज़्यादा बेटर दिया गया है। अगर आपकी नीड है फिंगरप्रिंट स्कैनर की, आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, तो आप Y2 purchase कर लिएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। Samsung के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है। बाकी फेस अनलॉक का ऑप्शन आपको दोनों ही मोबाइल्स में मिल जाता है। दो सिम कार्ड 4G के एक साथ चलाना चाहते हैं तो आप Samsung परचेस कर लिएगा, उसके अंदर आपके आराम से चल जाएंगे। Y2 के अंदर दो सिम कार्ड 4G के एक साथ नहीं चल सकते। अब बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ जो कि है स्पीड मोबाइल की।
आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते मोबाइल की स्पीड के साथ। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा Y2 purchase करिएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको मिलती है तीन जी बी की रैम और Samsung J4 Plus में आपको मिलती है दो जी बी की रैम। इसके अलावा स्नैपड्रैगन सिक्स ट्वेंटी फाइव आपको प्रोसेसर मिलता है Y2 में और J4 Plus में आपको मिल जाता है फोर ट्वेंटी फाइव, तो ज़्यादा बेटर स्पीड और रैम आपको मिल जाती है Y2 के अंदर। बाकी Samsung आपको मिल जाता है J4 Plus glossy look के अंदर, चारों तरफ से बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी शाइनी मोबाइल है ये। अब आप मुझे बताइएगा इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा आपको पसंद आया, ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर ही बताइएगा, इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा बेटर लगा। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दिएगा, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि मेरी नई वीडियोस की अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, स्पीड टेस्ट या फिर Comparison के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।